हाय, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणक्कम, जय हिंद दोस्तों, कैसे आप लोग? और आज मैं एक ऐसा टॉपिक लेकर आया हूँ जहाँ पे आपको डर लगता है, आपको लगता है कि आपको हार्ट अटैक होने वाला है, आपकी लाइफ खतरे में है, आपकी डेथ होने वाली है, लेकिन होता कुछ भी नहीं, क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ पैनिक अटैक्स, panic disorder, जहाँ पे इतना डर जाता है इंसान, ऐसा एक अटैक पड़ता है कि उसको लगता है कि बस मैं अब जाने वाला हूँ, मेरा समय आ गया है। और यकीन मानिए, अगर डॉक्टर ये बोल देता है कि आपको कुछ भी नहीं है तो उसकी 90% एंग्जाइटी और डर उसी समय ख़त्म हो जाता है बाकी दवाइयों से। लेकिन symptoms क्या होते हैं पैनिक अटैक्स के, कब panic disorder बोलते हैं, Treatment क्या है, सिम्टम क्या है, सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो शुरुआत करता हूं कि पहले पैनिक अटैक कहते किसको हैं और सिम्टम क्या होते हैं। पैनिक अटैक एक अटैक होता है जिसके सिम्टम मैं आपको बता सकता हूं अभी कि एक तो ऐसा एक डर सा मन में आ जाता है, अचानक आप गाड़ी चला रहे हैं, आप पिक्चर देख रहे हैं, आप मॉल में जा रहे हैं, ये कहीं पे भी हो सकता है, किसी भी वक्त हो सकता है, इसका कोई ठौर ठिकाना नहीं है, ठीक है। अचानक आपको घबराहट शुरू हो जाती है और आपकी पल्स इतनी तेज़ चलनी शुरू हो जाती है और आपको ऐसा लगता है मैं कहीं गिर जाऊंगा और आप पकड़ लेते हो, कहीं पसीना आ रहा है बहुत बुरी तरीके से, शिवरिंग हो रही है, शेक कर रहे हो, सांस लेने में दिक्कत हो रही है और हाथ पैरों में से गर्मी निकल रही है, पेट में दर्द हो सकता है, छाती में दर्द हो सकता है, भारीपन महसूस होता है, सिर दर्द हो रहा है, चक्कर आ रहे हैं, नमनेस हो रही है, सारा शरीर लगता है नम पड़ गया है, लेकिन आपको समझ में नहीं आता, लेकिन आपको लगता है कोई बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है और आप भागते हो सीधा हॉस्पिटल या फ़ोन करते हो अपने डॉक्टर को या घर वालों को। जिसको ये पहले से पता होता है कि उसको ये अटैक पड़ते हैं तो वो तो संभल जाता है, क्योंकि ऐसे पेशेंट को हम दे देते हैं एक ऐसी टैबलेट, च्यूएबल टैबलेट, चूसने की टैबलेट कि भाई इसको जेब में रख, जब ऐसा कभी हो तो चूस लेना। लेकिन जिसको पहली बार होता है, आप सोचिए उसके साथ क्या होता होगा, क्योंकि ऐसा मेरे साथ दो बार हो चुका है और लाइफ में एक या दो बार सबके साथ होता है। सच बताऊं, ऐसा लगता है जैसे मौत सामने खड़ी है। बिल्कुल आप समझ लीजिएगा, आपने स्टेज पे देखा होगा कुछ डेथ के वीडियो आते हैं कि इंसान खड़े खड़े कैसे डेथ हो गई, पार्टी में नाचते नाचते डेथ हो गई। सेम सिम्टम मेरे साथ हुए थे कि मैं मुझे एक हॉस्पिटल में राउंड लेते समय मुझे ऐसा अटैक पड़ गया था और मुझे लग रहा था कि मैं जाने वाला हूँ। मेरे में वीकनेस थी इतनी कि मैं बैठ गया, मेरे से खड़ा नहीं हुआ जा रहा था, घबराहट हो रही थी, पसीने आ रहे थे, थोड़ा बीपी भी हाई हो गया था, लेकिन वो पैनिक अटैक था। तो अगर आपको ये पता चल जाए, आपका डॉक्टर आपको बता दे कि पैनिक अटैक है, ये दोबारा भी पड़ सकता है, तो इसके कुछ मेडिसिन हैं जो आप इंस्टेंट रिलीफ आपको सिर्फ 15-20 मिनट या आधे घंटे में आपको रिलीफ दे देती हैं। तो उस मेडिसिन को जेब में रखिएगा ज़रूर, और हम उसको माउथ डिजोल्विंग टैबलेट कहते हैं। काफ़ी एंग्जियोलिटिक ऐसी आती हैं जो आप तुरंत चूस लें तो आराम आ जाता है। ये तो एक मैं अभी बता रहा हूँ, Treatment बाद में बताऊँगा। लेकिन panic disorder तब कहते हैं जब यही प्रॉब्लम एक महीने तक चलती रहे।
तब बोलेंगे panic disorder. अगर नहीं चलती है एक महीने तक तो panic disorder नहीं बोलते हैं। Panic disorder लंबा खींचता है, फिर कॉम्प्लिकेशन भी होने के चांसेस रहते हैं जहाँ पे बार बार ये सब हो रहा है। क्यों? मन में डर बैठ जाता है, इतना डर बैठ जाता है कि आपको, क्योंकि फिर आप वो काम करने से डरने लगते हैं, जिस बहुत सारे डर मन में पैदा हो जाते हैं। हेल्थ को लेके बहुत बड़ा फोबिया हो जाता है कि मुझे कोई बड़ी बीमारी है, मुझे कुछ है, मुझे कुछ है, और आसपास किसी को देख लिया, डेथ होते देख ली, तो फिर मतलब ये सब चीज़ें बहुत हो जाती हैं। फिर आप कहीं भी जाते हैं तो आपको डर लगता है, भीड़ भाड़ वाली जगह पर डर लगना शुरू होता है, बस में सफ़र करते हुए डर लगना शुरू हो जाता है, क्योंकि लगता है अब कुछ हो जाएगा, कुछ हो जाएगा। तो इसको बोलते हैं हेल्थ फोबियाज। सोशल विड्रॉल हो जाता है, इंसान ऐसी सोशल जगहों पे जाने से डरता है, और वर्क प्लेस पे फोबिया हो जाता है, काम नहीं हो पा रहा है, बड़े सारे प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती हैं, स्कूल नहीं भेज, बच्चा स्कूल नहीं जा रहा है डर के मारे, तो ये सब है। डिप्रेशन, एंग्जाइटी का शिकार हो सकते हैं, सब्सटेंस अब्यूज़, किसी नशे की आदत भी पड़ जाती है, सुसाइडल थॉट्स तक आ सकते हैं। तो ये कोई इसको बीमारी को सीरियसली इलाज इसका करना चाहिए, और इसको ये नहीं कि आप इसको छोड़ दें, क्योंकि आप इतना डर जाएंगे कि आपकी पूरी ज़िंदगी बदल जाती है। तो इसका इलाज कराना बहुत ज़रूरी है। कारण क्या होते हैं? कारण जेनेटिक्स भी हो सकते हैं, आपके खानदानी चला रहा है, कोई मेजर स्ट्रेस हो सकता है आपकी लाइफ में, या फिर आपका टेम्परामेंट ही इसी तरह का है, या फिर आपका टेम्परामेंट ही इसी तरह का है। लेकिन कुछ क्राइटेरियाज हैं कि आ, सबसे पहले मैं ये बोलूँगा कि ये सब चीज़ें डायग्नोज करने से पहले आप पेशेंट के सारे टेस्ट कराइएगा, पता लगाइएगा कोई हार्ट प्रॉब्लम है या नहीं है, उसके टेस्ट कराइएगा, पता लगाइए कोई उसको थायराइड की प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि हाइपरथायराइडिज्म जहाँ हार्मोन बढ़ जाते हैं वहाँ पे भी हो सकता है। पता लगाइएगा कोई दिमाग की प्रॉब्लम तो नहीं है। तो सारी चीज़ें रूल आउट कर लीजिएगा, तब हम कहते हैं कि ये panic disorder है। हालांकि डॉक्टर को पता तो चल जाता है, लेकिन एक बार कंफर्म भी करना पड़ता है, क्योंकि मैंने कहीं करीब अपनी लाइफ में पाँच सात पेशेंट ऐसे निकले हैं जो बाद में किडनी प्रॉब्लम निकल के आई, जिनको panic disorder होता था, उनको बहुत गर्मी लगती थी, बहुत हीट निकलती थी बॉडी से, तो बाद में पता चला कि इनको तो किडनी की प्रॉब्लम निकली। तो कुल मिला के बहुत निगाह रखनी पड़ती है। आप पहले सारे टेस्ट करा लीजिएगा, लेकिन अगर आपका डॉक्टर आपको बोल देता है कि सर आपको सिर्फ panic disorder है और कुछ भी नहीं है, तो शांत हो जाओ। और इतना पता लग जाए, जब आपको अगली बार अटैक पड़ेगा, अगर आपको ये पता चल जाए कि मुझे ये panic disorder है, हार्ट प्रॉब्लम नहीं है, तो आधी एंग्जाइटी डर तो आपका उसी समय ठीक हो जाएगा। तो ये पहचानना सीख लो कि ये कैसे आप पहचानोगे। एक बार होने के बाद आप अगली बार आप पहचान सकते हो, क्योंकि वो सिम्टम पता चल जाते हैं। तो ये एक अच्छी बात है। Treatment क्या है? Treatment दो तरह के Treatment है, मेडिकल पॉइंट से, दवाइयों के पॉइंट से। एक दवाई जो इंस्टेंट रिलीज, इंस्टेंट रिलीफ देती है तुरंत, कि आपको प्रॉब्लम हुई, जैसे हार्ट का दर्द होता है तो मुंह में जीभ के नीचे सॉफ्टेड रख लेते हैं, ऐसी गोली चूसने को आती हैं, हम लोग क्लोनाज़ेपाम देते हैं, एटिजोलैम देते हैं, काफ़ी सारी ऐसी मेडिसिन है जो तुरंत रिलीफ दे देती हैं। च्यूएबल टैबलेट होती है, पानी की भी जरूरत नहीं होती, जेब में रखे रहो, जब कभी ऐसा हो तो तुरंत ले लो, अपनी जेब में रखनी चाहिए। और जेब में रखने में भी कॉन्फिडेंस होता है कि मेरे पास मेडिसिन है, तो वैसे भी आपको हार्ट ये सब चीज़ें होने के चांसेस फिर कम हो जाते हैं। आपको जब पता चल जाता है, Treatment पता है, सब कुछ पता है, तो फिर एक कॉन्फिडेंस भी बिल्डअप हो जाता है कि यार कुछ नहीं है, अगर होगा तो मैं गोली ले लूँगा। तो ये भी एक फ़ायदा है। तो एक तो ये, दूसरा ऐसी मेडिसिन भी देनी पड़ती है कई बार जो आपको लॉन्ग टर्म में इसको होने ही ना दें, ठीक है। एक बार आराम मिल गया लेकिन होने भी ना दें तो प्रिवेंटिव मेडिसिन भी ज़रूरी है। काउंसलिंग का बहुत बड़ा रोल है, सीबीटी का रोल है, कोग्निटिव बिहेवियर थेरेपी का रोल है। और उस समय जब आपको अटैक पड़ता है डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करिए, दिमाग को डाइवर्ट करिए, कहीं और लगाइए और किसी भी जगह आप फोकस कर सकते हैं। आंखों को बंद कर लें, अगर आपको देखने में ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो आंखें बंद करके डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज शुरू कर दें। मेडिटेशन भी कर सकते हैं और अपनी एनर्जी को कहीं और फोकस करिए, दिमाग को कहीं डाइवर्ट करिए, ठीक है। और एक होता है प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन पीएमआर, तो वो आप नेट पे चेक कर लें कैसे करते हैं मसल रिलैक्सेशन टेक्निक्स। तो इनको रेगुलर करें लाइफ में, और लाइफ में थोड़ा सा मैं यही बोलूँगा कि लाइफ को बैलेंस लाइफ रखें, कोई एडिक्शन से दूर रहें। मैंने कई बार देखा जो लोग अल्कोहल लेते हैं, स्मोक करते हैं, उन लोगों में प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, मेरा पर्सनल मामला है। और सबसे बड़ी चीज़, लाइफ को स्ट्रेस से दूर रखें, उतना ही काम, उतना ही टेंशन लें जितनी आपके बस की है। लोग बहुत बड़े बड़े काम पकड़ लेते हैं, फिर होते नहीं और फिर यही सब होता है। अब पैनिक अटैक हो रहा है, फलाना अटैक हो रहा है, सारी ज़िंदगी उनकी दवाइयों में बीत जाती है। तो अपने टारगेट्स वही रखो जो आप अचीव कर सकते हो। फालतू के इतने बड़े बड़े टारगेट रख लेना, यार लाइफ को जीना भी एक टारगेट है, किस ढंग से लाइफ जी जाती है ये लोगों को पता ही नहीं है, ठीक है। और रेगुलर एक्सरसाइज करें, रेगुलर वॉक करें, रेगुलर मेडिटेशन करें, और चाय कॉफ़ी थोड़ा अवॉइड करें। ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीने से भी, इवन ग्रीन टी भी मैं बता रहा हूँ, मुझे तो ग्रीन टी पीने से हुआ था, तो मैं सब यही बोलूँगा कि ये सब स्टिमुलेंट होते हैं, इनको भी अवॉइड करें। जिम की प्रोडक्ट्स हो गई, चाय कॉफ़ी चॉकलेट्स और एनर्जी ड्रिंक्स, इन सबको अवॉइड करें। जितना आप अवॉइड करेंगे, अगर आपको पैनिक अटैक्स पड़ते हैं तो आप इनको अवॉइड करें। तो मैं चलता हूँ, आपका अपना मुन्ना भाई एमबीबीएस। सिर्फ इतना ही बोलूँगा कि तुझसे नाराज़ नहीं है ज़िंदगी, हैरान है परेशान है, ठीक है। तुझसे नाराज़ नहीं ज़िंदगी, हैरान हूँ मैं, ओ हैरान हूँ मैं। तेरे मासूम सवालों का जवाब नहीं है, लेकिन तू कोशिश तो कर सकता है ना। जा कोशिश कर और अपने पैरों पे खुद खड़े हो, ठीक है। ये सिर्फ एक Panic disorder है, कोई हार्ट अटैक नहीं है, कोई बड़ी बीमारी नहीं है। जिस दिन ये समझ जाओगे उस दिन जीना सीख लोगे। और जीना कैसे है ये भी एक आर्ट है, ये हर एक के बस का नहीं है, ठीक है। कुछ पाने के लिए कहते हैं कुछ खोना पड़ता है। अच्छी हेल्थ पाने के लिए आपको एक घंटा अपने आप को देना पड़ेगा, बस ये समझ लीजिएगा। छोटा सी बात मैंने बताई है, एक घंटा, सिर्फ एक घंटा अपने आप को दो, फिर देखो प्रॉब्लम कैसे ठीक होती है, ठीक है। Thank you very much. आपका अपना मुन्ना भाई एमबीबीएस। Thank you.